एक विवाहिता के साथ गैंग्रेप का विल्गोत करने पर पती को गोली मारने के आरोप में पूलिस ने चार के खिलाफ F.I.R. दर्श की है दो आरोपियों को हिरासत में लेकर पूलिस पूछ ताच कर रही है दरसल ये खबर उत्तर परदेश के अमरोहा जनपत से है इससे पह खानपूर कस्बे में दवा लेने गई हूँ थी देर रात महिला अपने पती के साथ ए रिक्षा में मंडी धनोरा रेलो शेशन से माय के आ रही थी आरोप है कि इसी दोरान गाउं मिलन के पास दो बाइक सवार चार लोगों ने उन्हें रोक लिया और ए रिक्षा चालक को ठमका कर भगा दिया सड़क के किनारे खेत में उसके साथ दुश कर्म किया विरोध करने पर पति के साथ हाता पाई कर उसे गोलीमार दी चारों ने उसे मुह खोन से पर हत्या करने की धमकी देकर फरार ऑगे पीडीता ने बताया कि आरोपिगों के चाने के बाद उन्हों पास के गाउं में जाकर मदद मांगी सूचना मिलने के बाद पुलिस ने मोगे पर पहुँचकर दोनों को मंडी धनुरा CSC में इलाज के लिए भरती कराया SP डॉक्टर विपिन टार्णा ने बताया कि दोपहर बाद पीडिता ने गैंग रेप का आरोप लगाया था पीडिता के ब्यान पर चार लोगों के खिलाफ F.I.R. दर्ज करके जांच की रजा रही है SP ने बताया कि पीडिता वो आरोपित पक्ष के बीच पुरानी रंजिस चल रही है इसलिए हर बिंदू की बारी किसे जांच के बाद कारेवाही की जाएगी बच्छराईउं धाना चेतर में एक महिला ने अपने साथ गैंग रेप की F.I.R. कराई है जिनके खिलाफ F.I.R. कराई गई है उनका विवाद पीडिता के पती के मामा के साथ है जिसमें 307 हुई थी और 10 साल के सजा हुई थी वो लोग जेल से छूट के आये हैं 6 मेहने जेल में रहने के बाद और हाई कोर्ट में अपील किये हैं इसके अतिरिक्त पीडिता के जो पिता है वो पीडिता के बड़ी बहन के रेप के आरोप में आठ परस जेल की सजा काट के आये हैं कुलमिला के इस मामले में गुरुधावास के स्थी बन रही है और पक्ष विपक्ष में पुराना संगर्स है अभियोग पंजिकित कर लिया गया है निश्वक्ष कर भाई लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाद